इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे जलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिगरेट भी ना मना है, उल धुम्रपान ना करएं, ना करने दें, धुम्रपान पड़ेगा मेहांगा खुशी कौन नहीं चाहता लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहांगा पड़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पड़ेगा महंगा सिगरिट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराप पीना सेहत के लिए हानिकारक है कि अगार के लिए थे नमस्ते जी वह अंदर है नमस्ते जी खाना खाया है भाई सब काफी पीना आपने सुनो लक्ष्मी तुम ठीक तो हो ना आप हो न मेरे साथ वो देखो अब ही हमारे घर से एक बेटी बाहर जा रहे है तो मुझे एक और बेटी ही चाहिए समझ गई यह अकेरी बस नहीं हुई क्या अब दूसरी बेटी जब पैदा होगी तो मैं भी उसे अपनी मा का नाम दूँगा सावित्री अगर यह नाम लोग सुनेंगे तो हसेंगे बड़ी एक्ट्रिस का नाम है ऐसा क्या कह रही हूँ उसके बारे में तो मुझे पता नहीं हूँ लेकिन तुम्हारी मा तो बहुत बड़ी एक्ट्रिस है एए मा को बताऊं क्या मुझे पताऊं क्या उवे पताऊं का स्थे देन झाईं क्या फुवे this मैं तुम्हें सिर्फ कुस्से में नहीं मार रहा हूँ अपने परिवार के लिए मार रहा हूँ सिर्फ मुझे पता चला इसलिए मार कर छोड़ रहा हूँ मेरे भाईया को पता चलता तो अब तक तुम खत्म हो चाते मेरी बेहन तुमसे प्यार करती है क्या कभी उसने तुमसे बात की है क्या तो फिर यहां किस बात हो सौतीनक शत्र चतुर्थी के दिन पैदा हुई है इसलिए जिससे वो शादी करेगी वो बहुत ही भाकिफान होगा ये बात इसे पता है इसलिए उसे भगा ले जाने के लिए है बेटा हर इंसान बुरा नहीं होता है बेटा कुंडली मिली है ये सोच कर लड़की को भागा कर ले जाना चाहते है आदम दूबारा अगर ये सोच अपने खयाल में बिलाया तो बहुत बच्चता होगे ये मेरा वादा है तुमसे क्रिश्ना कहां गया बहिया कहां चले गए थे जोटा सा काम था जाओ जाकर काम देखो लड़का अमरीका से है ना हाँ वहीं से है यहां से अमरीका के लिए बस है बिदी हाँ बस है मीना लेकिन उसे बस नहीं कहते एरबस कहते है कुछ माँ मां क्या हुआ मां क्या हुआ मां मा आप ठीक तो हो मा पापा भाबी काक्षा मगला आरती शुरू है आप एट जाए उठना ही सकती है लक्ष्वी क्या हुआ कि अच्छों पिले जाए इस बाइए कि शुर्द मेंज़े इस बश्दति मैं अचांट हो जाएए अच जाएए अच्छी मेंड़नी हो जाएए कि घृट जाएए दोर नहीं हो जोटिया तोर लकति दिए कुछ झम गविधी काष्म गविधी गविवब गविधी को भी ईड़ो गाई झाइ हुआ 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 सावित्री सबसे सुनो चेहराई की धुन सुनते ही ये चहकती है ऐसे मंगल सुत पहनने को मचले दुलिहुंजे से पिरा दी जब ये हसे तुखुश बूढती है चले जादू खिल जाए घर हर सू जब ये चुआ है जब ये चुआ है दुल हंसी शर्माए सावित्री हो दिल सब कालू भाए सावित्री सब की है चहती सावित्री हो शादी की इसको जल्दी बड़ी है ये गुडिया अनोखी बाबनी शादी के जोड़े सेती है सपनों में खो जाती है रहती सदा ही खाब में रहती सत्री हो तक में खुचिए को धुचिए खाब में शादी थांसे विए अजिए बॉड़े सी च। रहती चहती है कल जो मैंने होमवर्क दिया था किसने कंप्रेट नहीं किया कम ओन गेट अप क्या हुआ होमद क्यों नहीं किया आप ही ने तो कहा था कि होमद नहीं गया तो शादी करवा दूँगा इसले नहीं गिया कि अ कि अ नहीं नहीं गौंटे ही न दूबिद नुद आप उचंगों भादा प्रतकैः सभीरा जम् रहे शुचळे नव नवन्स आजमा आप होँचिगरमूरूगुगवंधित शिवशंकनम् अलबेले कुडिया एक आईरसे नहीं शैनाई सुनके हुई पैदा सुनो शादी के सपने इसकी आखो में देखो है ये अलखी गुडिया सबसे सुनो अरे सावित्री, तुम इन गहनों में कितनी खुबसुरत लग रही हो कोई तुमी मेरी में नसर न लग जाए तुझे इतना सवरने के क्या जरूरत है क्या पाब्लम है, क्या गलत किया मैंने इसके बाद तो मेरी ही शादी है ना इसलिए सर्फ चेक कर रही थी अरे पॉगलो जैसी बाते मत कर चल गहने उतार, पूजा का टाइम हो रहा है अच्छा दीदी, तुम्हें जाने के लिए भी टाइम है ना तो तुम अभी सब ना बैक्यों पैक कर रही हो ओ हो, हरीमून के लिए क्या बस क्या दीदी, आप पाकिंग का टेंशन पेकार में क्यू ले रही हो ये ले, तुने उस लड़के को देखा है तुम शादी करने वाली हो ना, इसलिए मैंने उससे नहीं देखा उस दूले को तुने अपने आखों से देखा है क्या कैसा भी हो, क्या फर्क पड़ता है, मेरे लिए शादी ज़रूरी है तुससे सवाल पूछ रही हूँ, क्यूंकि मैं ही बेवकूफ हूँ ठीक है, मैं जा रही हूँ घर चोड़कर भाग रही हो क्या, कसम से? लेकिन क्यूं पूछ रही है ऐसा कुछ नहीं है, अगर तुम चली गई तो उनके पास दूसरा अप्शन नहीं रहेगा हाथो, उनकी साथ मेरी शादी करवा देंगे न पागल हो गए जो तू शादी करेगे उससे कोई भी रहने दो, मेरे लिए शादी इंपोर्टेंट है तेरी मंजी उधर से मच जाओ, पाँ चाचा है, इधर से जाओ इसमें मुझे कुछ गड़बर लग रहा है कोई गड़बर नहीं है, मैं ही जीतूँगा, पत्ते फेको क्या हुआ भावी? आपके भाई को देखो, बेटी की शादी हो रही है और ये पत्ते खेलने में व्यस्त है आरे वो तो ऐसी खेल रहा है, आप टेंशन मत लिजे, मैं सब कुछ देख लूँगा वो ऐसे गौरी पुजा का समय हो रहा है, बिटीयर एडी है ना? नहीं, पता अभी देखती हूँ जी भावी शो चाचा जी सही वक्त में बताया इसलिए बच गया अगर ये ना होती तो आज हमारी इसत मिट्टी में मिल जाती है गहने तो बहुत भारी है, मौसी संभालकर, सारे मेरे गहने है दीदी का है? वो साड़ी का है मिल नी रही है दीदी घर से भाग गई है ये क्या बात कर रही है तू? बावी, गौरी पुजा का समय हो रहा है लेट क्यों कर रही है, जल्दी चलिए और क्या लेट होगा, बेटा बड़ी वाली घर छोड़कर भाग गई है अरे क्या हुआ? सब अपना ही प्लान है उनको पता चल गया, तो सोचो क्या होगा कुछ नहीं होगा भावी अगर वो भाग गई तो इससे शादी कौन करेगा लेकिन ऐसा क्यों? बेवकूफ, एसी लड़की के घर में कौन शादी करेगा तो क्या मेरी भी शादी कभी नहीं होगी? इस चन्द में तो कभी नहीं भाईया सुनने के चिला ये बात चाचा जी दीदी कहा गई है मैं आपको बताती हूँ चाचा जी प्लीज चाचा जी मुझे शादी मंजूर नहीं शादी नहीं करनी थी तो पहले इंकार करते थी शादी रुकी तो भाईया की इससा डूप जायकी इससे पहले उनको पता चले तुम चलो यहां से प्लीज चाचा जी प्लीज चाचा जी प्लीज इसकी शानी तो हो गई, अब मेरी लाइन क्लिय है मेरे पास एक प्लान है, ससुर जी को पटा लूँगा तो बेटी अपने आप पट जाएगी कोई काम किस नहीं कर सकता है, जा कर देख उदर क्या हो रहा है, चलो क्या हुआ? भाया, मौका अच्छा है, सावित्री के लिए कोई अच्छा रिष्टा देख लें अरे अभी तुम बड़ी बेटी की शादी हुई है, कुछ साल रुक उसकी भी हो जाएगी मेटा रहने दे, 35-40 साल की होने के बाद इसकी शादी करवाएंगे अरे बेटी की शादी के लिए अच्छा लड़का भी तो मिलना चाहिए ना, ऐसे कैसे करते? ढूंडेगा तो मिलेगा ना, हमारे बाजु वाला सार्थी अपने बेटी के लिए लड़की ढूंड रहा है उनकी खिती का काम भी हम लोगी देखते हैं, बहुत अच्छा परिवारे बहिया अरे लेकिन अभी के अभी कैसे क्रिश्टी? क्या बात हो रही है? कुछ नहीं सावित्री के रिष्टे की बात चल रही थी बात आप तक पहुँच गई क्या? हाँ, वो क्रिश्टा बता रहा था कि… क्रिश्टा का मतलब? वो तो वहाद आ है उन्होंने जैसा का, वैसा ही कीजिए पर यह इतनी तारिख मत कीजिए सावित्री की शादी उनसे हो रही यह ने कैसे पता चला यह क्या? रॉंग कनेक्शन इतनी इतनी रही कीजिए इतनी कीजिए आपकी शादी तै हो जाए इसके लिए है बुद्धी शीर्डी मनःत मांगने क्लिए जाने वाली है हमें भी जाना है बैक पैक करो दादी ने बताया तम लोग शीर्डी जाने वाले हो ना मनत मांगने के लिए अभी तो गाउब बदल रहा है फिर हवा भी बदलेगी आर तुम्हें भी बदलने वाला एक तक तुम्हारे हिसाब से शादी नहीं होगी और नाही दादी के हिसाब से वो जैसा चाहेगा वैसा ही होगा All the best सत्ती कैसा होगा वो दिदी ये क्या है कल की बात मा को बताई तो तुमारा खून कर दूँगा तुने जो किया अगर वो सुने भी तो तेरा खून कर देगी मामा जादा मत बोलो नहीं रुकूंगा और बोलूंगा क्यों भया ये पार्टी में नहीं जाना चाहता था तो क्यों लेकर गए इसको इसलिए तुम्हारे और तुम्हारे बेटे से दूर रहना चाहता हूं तो मैंने दस दिन का ट्रिप प्लान किया है यहीं बताने आया था गलती से भी मेरे साथ आने की कोशिश मत करना एक काम करो तुम्हारा मेरा कोई उस्ता नहीं है ऐसा बोर्ट गले में टांकर घूमो लाइफ में पहली बार अच्छा आइडिया दिया है थैंक्यू यह लो फकड़ो कंटिनियू इस सफर में आप लोगो का मौनरंजन करने के लिए रंगा एंड गंगा म्यूजगल गुरूप को अपॉइंट किया गया है आई प्रेट फॉर्म पे नहीं ट्रेन में गाने की पर्मिशन लिए फ्रेंडली ट्रेवल्स को 2002 में स्थापित किया गया बहुत मुश्किलों से हमने इस ग्रूप की शुरुवात की और आज रहाए आप इतना बखवास क्यों कर रहे हैं प्रेंडली ट्रेवल्स यह पोटो वाला गाड़ी में चड़ रहा है क्या वह गाड़ी में चड़े चड़के कोई गड़बर करें इससे हमारा कोई लेना देने नहीं है इस बात को काट बांदो इसका बकवास नहीं बंदोगा चलो सब गाड़ी में चड़ो उससे बिस्तर में खटमल डाल दो तेरा बला हो बाबा अरे देरे देरे चड़ो तकलीफे तुछ उसे साथ क्यों रखा है आतमी दस दिन सिगरेट पिले तुसे छोड़ नहीं पाता वह तुसे दस महिने से दे सावित्री बेबी गाड़ी चल पड़ी है आजो बेबी छूट जाएगी ट्रेल साथी बेबी सोरी सोरी बेबी बेबी ओतारम जी ओतारम नहीं जस्ट अवतार यार तुने बताया नहीं से अवतार आरे वो सब रहने तो यार 54 आने वाले बेबी बावन से पहले ही गाएब हो गई क्या हुआ बावन से पहले गाएब हो गई मैं समझ गया मतलत प्राबलम की शुरुआत हो चुकी है तुम भाग रही थी तो मैं गिर गया जी कहां जाना है एस टू क्यों जा रही हो मेरे दिल के अंदर आ जाओ न वहां की बर्थ एकदम खाली है खुबसूरत पैसेंजर का इंतजार है करवा दू रिजर्विशन ट्रेंज चूटने से बचा लिया थैंक यू तो बोलो थैंक यू जी अरे मेरा दिमाग खराब होते जा रहा है बेबी कहा है आओ तार्म जी सत्थी अहां बेबी आ गई और प्राब्लम जी मामा तुम भी इसी ट्रेन में हो ओवर्टिंग देखा रहा हुआ बहुत खुश हुई बहुत खुश हुई मामा तुम्हा गे ना मैं हैपी हूँ अब चले क्या है अपसे नया पंगा शुरू हो गया क्यों रहे तुने अपनी हरकते शुरू कर दी क्या हुआ था टीवी में शादी का गाना आ रहा था तो पीछे पीछे ये भी आया हमारी जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी उसे पता चला ना तो चपल की जोड़ी पड़ेगी चपल भी चाहिए तो जोर से मत बोलना ऑलेटी जल्दी ही खामोश हो जाएगा जिसके बारे में दीदी नहीं कहा था वो इंसान यह हो सकता है क्या तो मैं क्या लगता है मैं इसका हम सफर बनपांगा मुझे तो उमीद कम लगती है पर तेरा नशा चड़ी जाता है ऐसे लो गलत नशे में ही चूर रहते हैं और कोई काम ध घर पार जाएगा हाँ फोकस उस पर रखिविया तुने और आल फोकस मुझे कर रहा है अरे लुक- लुक तो आ रहा है क्या हाँ पॉर आ रहा है आ रहा है आ रहा है तुझे शरम नहीं आती लड़की काम करी और तुझ देख रहा है बिल्कुल ठीक किया बेचा भर-भर कर खाता है पर काम कुछ नहीं करता तुम्हें तो बस मौका चाहिए ना अरे पमे जी उसका फोटो दिखा कर कहा था कि कोई संबन नहीं लेकिन वो तो भांजा निकला बत्तमीज भांजा उसकी संबना सिग्रेट पीने से हर कोई मरता है फिर भी सिग्रेट को गौर्मेन ने बैन किया क्या अरे मुसीबत में ऐसा ही होता है समझता नहीं है मुझे बोल बचन दे रहा था सिग्रेट की बू आ रही है जैनट राजा रंगा और गंगा मुजिकल वाले आप सब को तहे दिल से प्रणाम कर रहे हैं इस खुब्सूरत गाने को सुनाने के लिए हमें मौका दिया इसके लिए फ्रेंड़ी ट्रिवल्स के आउतार जी कोई भी देखेगा तो यहीं काएगा बिल्कुल अजन्ता की मूह रहत हो तो जानती हूँ सब कुछ जानती हूँ एक बात बोलो प्यार से समझा रही हूं समझ जाओ परना मुझे समझाने के दूस्ते तरीके भी आते हैं बोलती हो तो लगता फूल खिल गए यह नहीं क्या वा बेबी तुम्हें मुझे चीक आ रही है अचीक आया कलखासी आएगी अगले दिन टेंगु हुआ मलेरिया हुआ तो दादी मुझे मार डालेगी तीन लोग जा रहे हैं दो लोग ही वापस नहीं आने चाहिए अबरक्टिंग कम करो तुम नहीं समझोगी आतारम जी अतारम जी तमी छी मेरी बात सुनिये है इस भजन के इलावा इस ट्रेंग में डॉकटर मिलेगा क्या आरे मैं इस ट्रेंग में वेटनरी रूकटर कहां से लेकर आऊं लिए रही है गोग और छलिए अबूध के लिए अबस ने रहे, जब कर व्यवित, पश्य कर हैं ना ऐसे क्या देख रहा है आप डॉक्टर रो इस बात का मुझे यखीन नहीं हो रहा चलो यखीन दिलाता हूं बेबी डॉक्टर मिल गए अच्छा अच्छा यह डॉक्टर है ऐसे लोग गलत नशे में ही चूर रहते हैं और कोई काम धंदा नहीं होता पता है इने क्या कहा जाता है ठर्की ह Sulky doubling भूल ना डॉक्टर साव झुमारा नाम पूच रहे है सावेतरी दोक्टर तुम्हे गाँ से क्याले नहीं देना हमारे गाँ में कोल रहे हैं बाजु के गाँ आप पता करने लॉजिक है पीछे आउंगपा तो मारने वाली थी अब तो हात पकड़ने वाला हुँ लंबी सास लो छोड़ दो फिर से लो फिर छोड़ दो सास लो छोड़ दो ए डॉक्टर यह ट्रीट्मेंट नहीं लग रहा है योगा लग रहा है योगा ची तु अपने मूँ बनकर उन्हें अपना काम करने देख प्रॉब्लम नहीं है मौसम बदला है इसलिए सर्दी हुई है टैबलेट ले लेगी तो ठीक हो जाएगी टॉर्की डॉक्टर साहब आजकर मुझे भी जड़ा भूग नहीं लग रही ज्या हो सकता है अरे अभी एक किलो एपल खाया तो फिर तुम्हीं बताओ भूग कैसे लगेगी बगवास बनकर अच्छी वेल्कम टू तूली राइले स्टेशन दादी कहां है उसे नीम की घुली खिला कर ऊपर सुला दिया हूँ एए मैडम को बैटने के लिए जगा दे तैंक यू सर बेबी तुम्हें ऐसी कोछ नहीं दिखा क्या यह मेरे गरीब बॉस की रईस बेटी है गॉड बॉस पी प्रिजी कांचीवरम है नहीं धर्मापूरम तुम्हारी अभी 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 शादी हुई है अगर और थोड़ी देर होती तो मेरी शादी दूसरे के साथ हो जादी है यानि यह तुम्हें उठाकर लेकर आया है ओ मेडम चोर उठाते हैं लवर भगाते हैं तो इन्होंने चोर से प्यार किया यह कौन है जो एसी बाते कर रहे है वो जिसके दिमाग में भूसा भरा हुआ है सावी बेबी कॉंप्लिट करेगा चुपने ना सत्ती विका लोगों क मैंने सोचा नहीं था कि उसकी ठिंकिंग ऐसी होगी तुम पर भरोसा करके आई है तो तुम इतने चीप क्यों सोच रहे हो ओ हो सोचने जरूरी है तुम एक ही हो या तुम्हारी और भी बेहन है एक छोटी बेहन है लेकिन मुझे फुल सपोर्ट करती है उसने ही मुझे पापड भी बेलने पड़ेंगे ज्यादा पापड मत पेलो भाग चाओ यहांसे अब भी ज्यादा देर नहीं हुई है किसका फोन है मेरे डैड तो उठा लो उठाया तो मुझे मार ढालेंगे वह मुझे ढूंड रहे होंगी मुझे बहुत टेंशन हो रही है वाश्रूम का है उतर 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 हालो आपकी बीटी शिड़ी जाने वाली ट्रेन के एस्टू कोच में है रात को कामरेडी में ट्रेन रुकेगी आप अपने अदमियों को भेज दीजिए यह तुमने बहुत अचा क्या बेबी वशाखतम तरण में तकर्ण वी स्थाम से शिर्डी ट्रेन अभी थोड़ी देर में रवाना होने वाली है इसकी रिष्टीदा का है एक ली खिने के थाथ थेर्ड कों शुमने प्लेटफर्म से यांप एक्सपरेस फीर्पर्सा यह गाला है कि यहां पर है वह पिछे देखा शाठ नमर पे यहां भी नहीं है वह दोनो देखो बाद में चाल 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 बेबी कम फास्ट कम फास्ट बेबी कहां पर जा रहे हो तुम लोग पता चलता ही तुम्हें बता देंगे बोस थैंक यू बात में बोलना अभी चलो कम बेबी कम फास्ट चलती बागो कर जा रहे हो इतर आओ चलो चलो उस गाड़ी में चलो मेरी शेकल क्या देख रहे हो तुम उन्हें बगड़ने आया हो आप तु जाओ बगड़ो चलो गाड़ी निकाल चलो एक काम तुम हो गया हाँ ट्रेन चली गई अब मैं क्या करूँ यह लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं एक आइटम को देख मस्त है ना बिलकुल मस्त साही बाबा पर रक्षा करो रक्षा करो साही बाबा कहा वटा करियो अंदर बैठो आजाओ अरे बाबा तुम मेरे पी अलोट नहीं पारे पीछे हैं जल्दी सी आजाओ आगे आगे यह लोग भत्ती वाला गाना नहीं कारें बत्तों को डराने वाला काना कारें अते बेबी काहां साही बुट्टी तो हें पर रहें लें रभी कि नियुका इदटली सारी समझ गया उस हीरो ने कुछ किया होगा ओतारम जी ओतारम जी आओ तोर रहे बेबी नहीं दिख रहे हैं आपने अपना सर क्यों पकड़ रखा है हमारी बेबी कहा है आपका भाण्या भी नहीं दिख रहा है और वो दोनों लवर्ज भी गायव हैं सावित्री को जगा दे अभी दादी की नीद खुल गई अरे तु शौक पर शौक बंते मैं मर जाओंगा यार अगर तू नहीं मरेगा तो मैं ही तुम्हें मार दूंगा बेवी नहीं मिली तो ए सत्ती बापरी बापरी सावित्री के लिए नाशलिकर आ जा अरे बापरे अब तो बुड़ी भी उठकी थोड़ी देर में साःम मुझे फून करेंगैं अब मैं क्या करनों ऑफून करना चाहिए ना एक पून कोरना चाहिए हाँ पून करो स्फिकर में डालो कर तो रहूं ना ये तो दुस्ती लड़की है अपनी कर्फरेंट को फोन लगाया क्या अरे कस्टमर क्या रहा यार वो कौन है कोई डॉन है क्या वो नेटवर्क में नहीं होंगे तो वर्क आउट कर रहे होंगे अरे ये क्या लोकेशन चेंज होगी अरे बापरे ये क्या यहां तो कार का शेप भी चेंज हो गया है काउन और तुम लोग और मुझे कहा लेकर आगाई है अंदर लेडीज भी मोजूद है ये क्या तुम्हारा फैमिली बिजनस है और ये कौन इसकी शकल पी चोर लिखा ऐसा हुआ वैसा हुआ वह भूल जा अब क्या होगा वह मैं बताता हूं जानते हो इसके लिए तुम कितरे सालों के लिए जेल जाओगे हम जेल के साल काउन नहीं करते हैं सेकेंड्स और मिनिट्स काउन करते हैं हाँ सही कहा ग्यारा बचकर सत्तावन मिनारा और च्छैसुपचास किलोमेटर दो रातें बिना नीद के मैं आप ही को तो ढूंड रहा हूं मुझे क्यों ढूंड रहा हूं अभी नहीं समझे क्या अरे रोमियो ने भी जूलेट को इतने प्यार से इतनी बार नहीं बुला होगा जितनी बार तु बार-बार मुझे प्यार से बूला रहा है आके इतना प्यार कैसे उमढ रहा है पर युक चल रहा था और तब मुझे आप इन्हें भड़काया था लड़ने के लिए सूसेंग अब आपको समझ में आया कि नहीं इस पोज को क्या समझू भाई आप साक्षात क्रिष्ण है मैं क्रिष्णा अगर मैं क्रिष्णा हूं तो तू क्या अर्जुन है मेरे भाई तेरे इसाब से मैं क्रिष्णा हूँ और तू अर्जुन है पर इस बात का सुबूत क्या जरा वो तो बता इसकार के अंदर वो मूर्ती है ना आ मोर्पक और क्रिष्ण की मूर्ती कौन सा अगाना प्ले हो रहा है भगवत गीता इस कार कैप क्या है ट्राइवर हूं इसका मतलब सार्थी है पहले तो मुझे तुम्हारी बात पर बिल्कुल भी एकीर नहीं हो रहा था लेकिन जब मैंने खुद के अंदर जाक कर देखा तो मुझे क्रिष्ण नजर आया मैं क्रिष्ण हूं ओके तुम अर्जुन हो ओके पर यह लड़किया कौन है और यह चोड़ शिकल कौन है यह सुभद्रा है मेरी बेहन यह शशी रेखा है अच्छा तो मेरी बेटी है यह अभिमन्यू प्रणाम श्रीमान यह चोड़ शेकल वाल अभिमन्यू है बेबी कुस्ते शशी रेखा बेबी तुम चुप बैठो मैं पांडवो के पक्ष में हूँ तो अरजुन अब बताओ की कौन से कारी संपन्न करना है आपको नहीं पता है क्या शेशी रेखा की शादी तो फिर देर किस बात की चलो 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 चलते हैं यह वो मेरी सीटा है मैं कृष्ण हूँ बेवकूफ सच में करेक्टर में गुज क्रिष्णा वाव आम सो एक्साइटेग कैने चेका सेलफी वित यू सव बेभी क्या कर रहे हो बेभी तरने की जरूत नहीं है मैं रत का सार्थी हूँ सुनो अर्जुन तुमने जो कहा वो बिल्कुल सच तो है ना अभी भी तुम्हें कुई शंका है क्या इसका मतलब गीता का एक विश्रुक याद क्यों नहीं आ रहा है पहले तुम्हें याद आगा कि तुम क्रिष्णु हो इसके बाद तुम्हें भगवत गीता याद आगी लॉजिक है भई आयम क्रिष्णा तुम्हारा बड़ा भाई क्या कर रहा है वो कौन है अरे वही जो पत्ते खेलता है ज पॉलो कर रहा है को अधिक अधिक है यह जान पचान वाले है गाड़ी साइड करके इंसे बात करते है ना यह बात नहीं करेंगे सेसी रेखा का चीव हराल कर लेंगे प्रक्रवाइब हराएब वहार अधर लग रहें हो अधिक तुम टेंशन मतलों और है तुम आधको एई ने भी पेजने वालों को मारना चाहिए बेबी प्सकिल देन लाग यह अधिकुम्रियों कुद्धकोदने की बात कर करेंगो अर्चुन, उसका दिमाग ठिकाने पर नहीं लगता है, रैस ड्राइविक कर रहा है, वो मेरी कार गो टेक करने जा रहा है, ऐसे में मैं ड्राइव नहीं कर सकता, भाई कुछ तो करो स्वामी, इसने मुझे उठा के इधर कर दिया और मेरी ड्राइविक जीट पे खुद पैट गया, तो मेरा थोड़ा सा इगो हट हो गया, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, इम स्वामी अगर ऐसे समय में भी इगो, कुछ तो करो मुकंदा, अगर भगवान कृष्ण को ऐसे समय में भी, बॉस क्या आइडिया लगा है, बॉस अभी तक क्यों नहीं आया, साफ फोन कर रहे है मुझे, गाड़ी मिस हो गई होगी, कल तक तो नहीं आएगा एक बार तो बूलो उनसे कि ठीक से गाना गाएगा, बता दूंगा बेबी, यह क्या है बेबी? जो तुम्हें काटें वो मच्छर है बेबी, तुम्हारे पिता जी की वज़े से देखो, आज हमारी कैसी हालत हो गए बेबी यह सोची ऐसे क्या देख रही हो? मेरी दीदी ने मुझे पहले ही बताया था, कि मुझे तुम जैसा एक लड़का मिलेगा तुम्हारी दीदी कुंडली देखती है? नहीं जी, श्राब जीती है तुम्हें पता है, मेरी दादी हमेशा कहती रहती है कि कभी किसी के फटे में हाथ नहीं डालना चाहिए मैंने ही नहीं सुना पेकार में उन्हें फोन करके बता दिया मैं जानता हूँ तो क्या, वो भी ये बात जानते हैं? उन्हें नहीं बताया Thank God I was wrong तुम्हें अच्छे इंसान हो, तुम्हें अपनी शादी में बलाऊंगी मुझे अच्छा इंसान बोलके शादी किसी और से लेकिन उन लोगों ने तो तुमसे मदद नहीं माँगी तो वर तुमने क्यों मदद की? मदद पूछ कर नहीं करनी चाहिए जरूरत देखकर करनी चाहिए क्योंकि येने सच में जरूरत होती ही मदद की वो मांगते रही है बढ़िया है, बहुत बढ़िया बैसे तुम काम देंदा क्या करते हो? ट्रेन में बेकाल में घुमने की अलावा? मुझे दुनिया देखना पसंद है इसलिए घुमता रहता हूँ मुझे जिन्दीगी से महबत है इसलिए मेडिसिन की पड़ाई की है हसने की वज़ा नहीं ढूनता और गुस्से के लिए वज़ा नहीं मिलती कल के बारे में ज्यादा सूचते नहीं क्योंकि मैं जानता हूँ कल जो होना है वो होकर ही रहेगा कैसा होटल है कैसी सर्फिस है क्यों क्या हुआँ डोसा जल गया है भाई अरे इसके बिल में 100 रुपया जादा जोड़ना इसके बिल में 1000 रुपया जोड़ उठाई से बाभु तो यूह है वोट्स और सैंड़िचे इस यह बिना कुछ खाया है नोटशोट की बात क्यों कर रही है बेबी क्या उल्टी सी दिवात कर रहा है दूम क्या एक यह हाथ उठाने की बात कर रहा है इसके बिल में पांचसो रुपय जोड़ दे इडली के 200, पूरी के 300, दोसा फ्रेश है न तो 500 रुपे सुनो मित्र, तुम डोसा ही दे रहे हो न, तो उसके उपर ही इतना हैवी टेक्स को लगा रहे हो इनको देखके समझ में नहीं आ रहा है, जरा इनकी बनावट तो देखो, जैसे शादी के मंडब से इसे भगा कर यह लंगूर लेकर आए है तो फिर बैठो न, बैठो, अरे यह उटकर के फिर बैठा इसके बिल में 500 रुपिया जोड़ दो, तुम्हें क्या चाहिए, मक्खन, अपनी शकल देखिए, जो मक्खन मांग रहा है तू ट्रेन से तुम अकेली नहीं उत्री हो, सावित्री, मैं अभी तो उत्रा हूँ, लेकिन तुम फिकर मत करो इनकी शादी वादी कराने के बाद, खुशी-खुशी चड़ जाना लेकिन कहा है? डोली में, सावित्री ये, जोकर कृष्ण, आर्जुन इन लोगों को तो मैं संबालता हूँ, कार कमर्थ रेपेर हो रहा है, तो आप क्या करेंगे? मेरे बारे में चिन्ता मत करो, आर्जुन इस पेर को तुम संभालो, रेपेर को मैं संभालता हूँ ठैंके, कृष्ण क्यों आजा बेडी आजा भई यह हमारे गाउं का मंदिर है बहुत फेमस है दूर दूर से लोग इसके दर्शन करने आते हैं यहीं वह मंदिर है जैसे बताया वैसा नहीं है ठीक है तो तीन हजार काम करता हूं लभी बेडी शरम करो इन लोगों नहीं तो मंदिर तक को नहीं अब और आपने बेबी यह से क्यों है सुनो फाइन मास्टर हां यहां पर नए कपड़े मिलेगे क्या क्या बोला तुने नए कपड़े यार अपनी शकल देखिए जो नए कपड़ा चाहिए सेकंट एंड कपड़ा मिलेगा जाकर ले ले चलो चल कर ले ले लेके एक बरश्र बटेखब एक परेखब एक परेखब है कि यह रखो में आता हूं कि उधर देखो कोई बड़ा ग्यंग लगता है इसके लिए बड़ा बिल फाड़ूंगा तेने अंदर लेके जा तो मेरा बिल कॉन भरेगा काहा ना इने अंदर लेके जा समझगी है चलो बच्चा लोग अंदर चलो जाकर ले आओ उसे तुम्हारे लिए क्या पंच डालाग मारू अंकल ने तुम्हें चिकन मटन का लालज दिया और तुम्हें यह चले आए बॉटम लाइन यह है कि मैं तुम्हारी पिटाई करूंगा और वो लोग शादि करेंगे अब तुम्हारे लिए पंच लाइन मारू होना ही चाहिए होना ही चाहिए क्रिशन जी का जनम दिन है तो उनका प्रोग्रेम होना ही चाहिए उनके जनम दिन पर उनका गाना सुनेंगे चोटे गाना सुनने के बाद ही जोशा आएगा और फाइट करने में बहुत मजा आएगा वालियूम थोड़ा बढ़ा दे पुरूंत बारायी सलगी लात न मपुनने लिए है कुंछा काता है तेरी तो अरे पट्रे यां से अरे पट्रे आए हाँ पट्रे जी बेड़ के मैं जल लीकिजी तेरी शाहत वह जाना दे चल तुन दार उन्पर फाइन करूगा मधू, मधू चोड़ो मजे माधू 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 इन सबसे तो निपट लिया लेकिन आगे पूरी फॉज आ रही है क्या रहे पूरे गाव को उठा के लिया है क्या इन लोग को तो मैनेज कर लिया लेकिन इतने साले लोग को मैनेज कैसे करेंगा भाई चुपराओनो तुम हुँ हुँ है तुम्हें क्या लगा था कि मैं वापस नहीं आऊँगा कमान चलो जल्दी वेटो गारी में चलो सेफेक्तश बरीटो जल्दी वेटो प्ती के संवाल कि आपशेएंगें कट कर रहा है वो फिर से करो सावित्री लगता है अभी मुझे प्रिपोस करेगा बोलो आखिर बोल ही दो मुझे पता है तुम क्या बोलने वाले हो अभी तक जो भी कुछ हुआ वो प्यार था तो शादी भी होगी यही सोच रही हो ना लेकिन हमारा ऐसा कुछ नहीं होने वाला मैं सब जानती हूँ सावित्री वो अलग है हम लोग अलग है देखो मिस्टर तुम शायद अलग होगे मैं बिल्कुल नहीं हूँ गरवालों ने जिसे पसंद किया है उसी से शादी कर लोगी नहीं तो क्या किसी अंचान इंसान से शादी करना सही नहीं है मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ तुम्हारी बात कर रहा हूँ तुम क्या करोगी देखो मेरा पीछा छोड़ दो मेरी शादी पहले ही फिक्स हो चुकी है कट कर रहा है यार और एक पर करो प्लीज नहीं बताया तुम्हें जवाब देना होगा मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ तुम अच्छे लगते हो लेकिन एक दोस से ज्यादा कुछ भी नहीं सावित्री दो मिनिट में ट्रेन आ रही है अगर मैं तुम्हें पसंद हूँ तो ब नहीं करनी तुम्हारे घर वालों से आकर बात करता हूँ वह चलेगा देखो मेरी शादी मत तोड़ो तुम्हें आ चुके सावित्री आखरी बार पूछ रहा हूं मैं मेरा आखरी बार भी जबाब वही है है क्या प्रावलम है स्टेशन पर खड़ा हूँ हलो मैं अंकल बोल रहा हूँ बेटी दो दिनों में लौट रही है एंगेजमेंट फिक्स करनी है अपनी मा के साथ आ जाते तो बहुत अच्छा रहता है अंकल मुझसे तीन मीटर दूर एक लड़की खड़ी है उससे तीन दिन पहले ही मैं मिला हूँ और उससे मैं प्यार करता हूँ यह बात उसके अलावा सब को समझ में आ गई है इस सिलसले में बात करके आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं अपनी बेटी के लिए कोई और रिष्टा ढूंड लीजे और मेरी मा को भी यह बात बता दीजिए जब तक मैं इस पागल लड़की को समझानी की कोशिश कर र यह उसे यह शादी यह मन्जूर नहीं है अम यस कह रहा है किसी दूसरी लड़की से प्यार करता है हमेशा सोचा था कि तू मुझे पसाएगा लेकिन इस बार तू ही पस गया बहुत मसारा मुझे यह फूटो पहले ही नहीं दिखा सकती थी मा तुझे कह यह मजाक लगता है पहले तो तू हमसे जबरदस्ती करके उनसे बात करने को कहता है रिष्टा तुडवाता है और अब अचानक बात करने को कह रहा है तुझे जो कनाहिकर यह कुछ नहीं कर पाएगा तुझे पहले यही बारे में सोच रही होगी उसकी तो जिसने रिष्टा ठुक रहा है अगर वो मुझे मिल जाए ना उससे तो माँ डालूगी मैं मैंने कितने सपने सुझाये थे सब तूटकर भी कर गए यह सब मेरे ही साथ क्यों होता है तुम दुखी क्यों हो रही हो बेवी दुखी नही से कुछ नहीं होने वाला अगर सब कुछ सही रहता तो आज इंगेजमेंट होने वाला था लेकिन आज माहौल ही कुछ और है उससे कुछ गलती नहीं हुई यह फिर वह अंदर जाकर बैठी है लगता है मुझसे ही कुछ जल्दबाजी हो गई आपकी क्या गलती है बहिया मै छ नहीं हुए कर रिष्णा ही टूटाया अपना है हमार क्यों कोई ओ सकता है इस सेमें हमारे सामने ही हो लेकिन हम जोग उसे देखनी पा रहहे हूं वह सकता है हमारे आज पोडूस में कोई और इनके बातों से मुझे कुछ या लाई हूं रुमारी सावित कि जैसे ही भारती संस्कारों वानी लड़की ढून रहे हैं सावित्य उनके लिए बिल्गुल सही रहेगी देखो एक बार मुझसे पहले गलती हो जुकी है मैं उसे दोराना नहीं चाहता है बिल्कुल सब्सक्राइब कुछ नहीं है भईया हम उन्हें अच्छी तरह से जानते सोचा था क्या क्या हो गया बेचारी ये बुल-बुल फस गई बहुत अच्छा हुआ ना तुम्हें एक बात बताओं कि आगे क्या हो रहा है सुन रहे सत्थी इनकी भविश्वानी हमें नहीं सुननी है बोल दो इने तुम्हारी भविश्वानी हमें नहीं चाहिए तेरे ल आजनी कश बताओ ना तु बहुत जल्दी उड़कर जाने वाली है पहली बार आया वो रिष्टा बसका था ये रिष्टा तो एर बसका है उड़ो उड़ो कहां तक उड़ेगी मैं भी देखती हूं मेरी प्यारी मेरी शादी हो रही है मेरी शादी हो रही है जब तक मैं इस पागल लड़की को समझाने की कुशिश कर रहा हूं तब तक मुझे फोल मत कीजिए बेबी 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 ये सत्ती रिष्टा भी तोड़ दिया ऐसा सपना आया उस सपने को छोड़ो वो रिष्टा बाहर बैठा हुआ है अरे बापरे वो यहां की हो आया चल चल कर देख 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 सर मजसे एक चोटी से गलती हो गई क्रिश्णा जो गलती मैंने किये गुस्सा अना जायज है लेकिन भूलने के लायक भी है सर आपके साथ दो बात का निया बोला पहली बात मैंने आपसे कहा था ने कि मैंक लड़की से प्यार करता हूँ वो कोई और नहीं आप ही की बेटी है मेरी बेटी का जब रिष्टा पहली बार आया था तो तुम मुझे अच्छे लगे थे डॉक्टर हो सोच अच्छी बात है यहां तुमारी खेती भी हम ही देखते है प्रहचान का रिष्टा है यह सोच कर खुशी हुई थी लेकिन तुमसे बात करने के बात तुम मुझे पसंद नहीं आया किसी लड़की के घरवालों से कहना कि आपकी बेटी मुझे पसंद नहीं आई यह हिम्मत की बात है मेरे घर में आने वाले महमान से इस तरह से बात की जाती है यह संसकार मुझे है अगर मुझे हिम्मत नहीं दिखा तो चलेगा लेकिन संसकार ना हो तो नहीं चलेगा सर आपका मुझे पर उसा करना जायज है लेकिन मेरा प्यार भी उतना ही सच्छा है सर मुझे आपसे पूरी उमीद है आप मुझे माफ कर देंगे अगर वो तीन मीटर की दूरी वाली लड़की मेरी बेटी न होती तो तुम यहां आते नहीं बर्खुरदार मुझे उमीद है तुम्हें जवाब मिल गया होगा तुम जा सकते हो सर दूसरी बात हमारी खेती आप ही समालते थे न मैं चाह रहा हूँ वापस हमें दे दे यह बात तुम से नहीं करेंगे तुमारे घर के बड़ों से करेंगे इसलिए मैं अपने मामा को लाया हूँ हाँ वो मैं कह रहा था कि वो खेती अगर हम लोटा देते तो कृष्णा इनकी मांग नाजायज नहीं है हाँ पर वक्त थोड़ा गलत है जाकर इनी खेती दिखा दो ठेक है भी है क्या कह रहा है? मुझे पता है तु खेत के लिए यहा नहीं है तेरी आखों में दिखता है कि तेरा मकसद कुछ और है सावित्री के लिए दूसरा विष्टा देख लिया है सावित्री हमारे घर के इज़त है भाया के इज़त है और उसे बचाने के लिए मैं कोई भी कसर नहीं छोड़ता हिसाब पराबर रखता हूँ क्रिश्णा जी आप इतना वजन मत उठाइए कमर दुखने लगेगी मेरे फैसले आपकी तरह बीच पर नहीं लटकते कन्फरम होते हैं इस पार ये उस पार एक महिने में खेती का कम पूरा हो जाएगा तुम्हारे खेत तुम्हें वापस मिल जाएगे तुम्हें चाहे जरूरत हो या ना हो यहां नजर मताना अच्छे से स्टेडी के आया मैंने कमजोरी भाब चुका हो बात तो बन कर रहेगी कैसे भी गोनी उठा के ज़ेशलो भाणजे यह खेती क्या है शादी क्या है वो लड़की क्या है लो आगे तुम अच्छे खेत देखने के लिए याए हो क्या सोच रही हूँ मैं तुम्हारे लिए आया हूँ तुम से शादी की तो खेती देहज में मिलेगी पहले केती हासिल करूँगा फिर तुम्हें देहज में लूँगा ज्यादा मज़ो जो मेरे बारे में मैं न्यू यॉर्क या पैरिस में जाकर रामाराव के साथ सेटल होने वाली हूँ तो फिर इस गदे को अफरिका में छोड़ दो शनी छूड़ जाएगा सावी बेबी बोले देना सत्ती इंकार किया इसलिए दुखी हो गए है ज्यादा कुछ कहा तो सह नहीं पाएगा अजय यह क्या करना कुई देख लेगा इतने करीब से देखोगी तो रोप नहीं पाऊगी जाओ पुछ से दूर जाओ यह से चल सत्ती शुक्र अभी सरवच्च शिखर पर बैठा है तो भी अपना काम नहीं हो रहा है अपने काम को जो रुकवा रहा है कौन है वो यह तु कहा लेकिया गया अजो ऐसा लगते है अंदर कोई पूजा हो रही है थोड़ा एक्स्ट्रा प्रसाद दूंगा सुन यहाँ पर विश्वास्राव कान है गर में आउरत नहीं फिर भी दिया जला हुआ है रंगोली बनी हुई ये पूजा हो रही है बरी दोपहरी में तू इतना बेवकूफ है क्या आकरिया हो क्या रहा है ये बात पूछने का अधिकार सिर्फ हमें है दो दिन पहले तुम्हारे आदमियों को पट्टी लगी थी उन्होंने आके बताया होगा कि उस लड़की के साथ एक लड़का था वो मैं हूँ जून आट को सावित्री यहां से निकली वो अकेली नहीं थी छे साथ लोग थे साथ में रोड पर जब पहुंची तो बढ़कर लोग दस हो गए रावे पर पहुंची तो बीस लोग हो गए थे और मंदिर तक पहुंचते पहुंचते पचास सुन ट्रेन में फॉलो किया छोड़ दिया कार से फॉलो किया माफ कर दिया लेकिन जब मंदिर के पास आए तब उन्हें नहीं छोड़ा हमारे बीच क्यों आया थे वो लोग तुम्हें कोई गलत फैमी है बेटा ये आज की कहानी नहीं है, बीस साल पहले की कहानी है लोजिकरी देखा जाए, तो तुम बीच में आये हो कुंडली मिली है ये सोच कर लड़की को भागा करने जाना चाहते है आदम दुबारा अगर ये सोच अपने खयाल में बिलाया तब बहुत बच्चता होगे कई बार बेज़द्ती हुई पर बापू ने हार नहीं मानी उसी कुंडली के साथ सावित्री पैदा हुई सावित्री जब छोटी थी, तब से ही बापू की नजर उस पर थी बापू ने फ्रैसला कर लिया, कि सावित्री के कले में ही मंगल सुत्रपांध होना मेरी पतंग मेरी पतंग मुझे लटा दीजे न अंकल अंकल यह है तुम्हारे अंकल यह लो बेटी ले लो थैंक यू बहुत अच्छा कर लगा है बापू जी को एकदम जवान दीख रहे हैं बापू अब तो अब तुम ही बताओ सावित्री के साथ इनका शादी करना गलत है क्या बिलकुल गलत नहीं है सर उन्हें इस शादी करने दीए हम लोग ती है गलती से आगे है चलो चलो मामा तुम जड़र सालेंट रहो मैं इना हैंडल करता हूं यह लोग तो पागल है मुझे इस वक्त यहां पर क्या करना चाहिए है बीस साल से शादी नहीं की तो पेट में बुलबुले उठ रहे हैं और दिमाग में घलत फेमी पैदा हो गई है इसे चाइल्ड मॉलेस्टेशन कहते हैं और मेडिकल टर्म में इसे साइकलोजिकल डिसॉडर कहते हैं तुम लोग एक ही गाउं के हो वो किड्नेप यहीं कर लेता तो तुम लोगों का पैसा बज जाता ना इतने छोटे काम के लिए प्रड़क्शन पे इतना जारा खर्च यह उंकल का एडिया था अगर गाउं से लेकर आये तो डाउट होगा लेकिन अगर गाउं के बाहर से लेकर आये तो लग मीलेगा इसले बिलकुल लास्ट मिन और इन्हें देखकर लगता है कि यहां mental hospital होना चाहिए था लगता है यहीं तुम्हारा treatment करना पड़ेगा बहुत अच्छी बात है शुरुवात मैं तुम सही करने वाला हूं सवाल मैं उससे पूछना हूं तो बारबार जवाब तुम क्यों दे रहे हो आज बापु का बाउन अरे उसे बुरा लगेगा इतना मतहस सोच रहा था इस गाउं में एक मेने टाइम पास कैसे होगा अच्छा वाथ तुम लोग मिल गए तुम्हारी भावी तो वही रहेगी लेकिन भाईया बदलने वाला है है होई तेरे कहने का मतलब क्या है बाग्राउंड म्यूजिक स्टार्ट क्वाब का मतलुज़ मिल थाइम यूजब लेक झाल वावाब यूज़ झाला है रहाई खिल्गक्षै प्राउंड म्यूज़ को अचेया थाए, झाला हमे तुम्हाराय था। और मुज़क्षै यूज़क्षैर प्रधा ग्लग्र्यूब सब्सक्राइब बहुत उचेक है बेबी बत्तमीज दे तुम्हे थपल मार दिया गाना भी तो गया इसने इस उमर में ये गाना नहीं गाएगा तो क्या सन्यासी बनेगा फिर भी वो विश्वराव कितनी खुशी से नाच रहा था देखा था तुमने उसका डांस मुझे नहीं देखना है आज मेरा भांजा जो करेगा उसके लिए सब हो जाएंगे ओतार फान ऐसा क्या मामा वांजे आई लव यू मामा वेटा तू उस रलकी से सच्चा प्यार करता है ना इमोस्नल दुनिया देखेगी तेरा प्यार ना खाली जाए तेरा वार मुझे पीने का शौके नहीं यह लाइट कैसे चली गई गाव में ऐसा ही होता है रात होते ही लाइट चली जाती है अच्छा वा लाइट चली गई अब चल मैं तेरी शादी करवाता हूं चले मैं भी अपनी ताकत दिखाता हूं हम लोग इतने बुरे हैं उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा तेरी भावी सोई होगी और सावित्री को मैंने नीन की गोली दे दिया है फिर उसत्ती का क्या अगर वो उठ गया तो वो गया खत्तम मुडर नहीं हात्या चाह वोईस मिलिटरी फॉर्मेशन केक लाया हूँ बलून्स लाया हूँ कैंडल लाया हूँ इस्प्रेय अभाई का बड्डे है तो फिर हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं वह बाई के बड्डे में सिर्फ केक देंगे तो उन्हें थोड़े ही मज़ा आएगा गिफ्ट के लिए उसे लेकर जाएंगे वोट कोन है मुझे तो अपने रिशी लगता है तो फिर यह लोग कोई है उसका रूम मांजे, बगवान ने किया गर रोशन हम करता है, हम लगवान नींद की गोली की बाद सिर्फ मुझे बताया है, पुरे गाउं को बताया है क्या हो आ मामा? दावित्री सच में महान है, वो देवी है कैसे बता चला? आज के जमाने में भी उस्ते इस गदे को घर में सुलाया है क्या गदा? विजए, बुमेदर आओ, इदने में ज्यादा नीं पिता चल जाती है, मजाएगा मैं इस गदे की सवार ही करूंगा देख मैं तेरी पर बैठने वाला हूँ, अगर तुन्हे लाद मारी ना, तो मैं तुझे मारूंगा अम्मा गदा काई की आवाज क्यों निकल रहा है ये इस वक्त यहां क्या कर रहा है, प्रे भागो रिशी को अखेलाने में धर लगा होगा, इसलिए साथ में गुंडू को लाया है तुझे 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 अपे क्या कर रहे में तुझे लैंप की राइट पढ़ा दी और मेरा जला दिया क्या जल गया ऐः, साइकल चांदे की साइकल, सुने की सीड, चलो चले डा यह साइकल रूख मैं भी आ रहा हूँ अच्छा हुआ इसने देखा नहीं हाई हम लोग आये हैं, यह बात रिशी को मत बताना तो फिर यह मुझे टोपी दो मेरे पास तो एक ही टोपी है मैं तो फिर भी बताना, अरे अच्छा हुआ, बालूंस छोड़ दिया, भाई खुश होंगे अरे लो, यह भी गया है, मेरी छोटी साइत्री, मेरी क्यूट साइत्री बचपन से ही शादी का खेल खेल रही है आखे देखा, यह नाग देखा, यह होट देखा, नहीं, इसके नीचे नहीं मुझे चाटा क्यों मारा साइत्री, कोई बात नहीं जाटा मारते वक्त यह गयर गया था, फिर से पैना दू का दूति putting प्द्टे का केक है क्या कर रहा है च्टम करेगा यह क्या क्या दूने फालो में उन्हें सब लग सिखाते हैं अब उसे ले जाने आया हो किसको अर्ल एक्टिंग कर रहे हो नाटक बंद करो और बताओ क्यों आया हो वो क्या है कि कला मारे भाई का बड़्डे है गाओं के बिग पीपल को बुलाने के लिए आया था बिग पीपल आप भी हो भाई बुलायो ना आउंगा अब मैं तीन तक गिनता हूं ठीक है अरे भाई आप काउंटिंग तो शुट करो हूं वान बहुत जल्दी में थे भाई प्रदा नहीं कहां चले गए आप पर नहीं कर संब्दी रजहिए heo अफशाओ किये व। तुझे क्या वह बैडी तो ड्लव कै कैसे तुम गायतरी साजतरी की सिस्टर पी कर रहा हूं तो गलत में समझना तुमने डैडी से बात की तो तुम कैसे लड़के हो ये मैं समझ सकती हूं लेकिन वो नहीं समझेगी समझ गई वो लेकिन बता नहीं रही है शादी नहीं करना है तो घर से भागने की हिम्मद तो आप में है लेकिन लड़का पस्तन नहीं तो ना बोलने की हिम्मद नहीं है लेकिन तुम्हें कैसे पता है प्यार किया है शादी करने के लिए आया हूं इसका मतलब छोड़ना नहीं होता बल्कि जानना होता है क्यों इतना भरोसा? मैं अच्छी बात कई बार कह चुका हूँ कि मैं दिलो जान से उसे महबबत करता हूँ और मेरी महबबत इसी भरोस उपटेगी है इसके लावा और कुछ नहीं है वैसे तुम्हारी बैन है बहुत प्यारी एनिवेर थैंक्स, फिर मिलेगे उसके लिए तो अच्छा लड़का मिल गया बेबी, बेबी सत्थी, हमारे गार में कुछ कड़बर चल रही है तुम्हें तो बस इतना ही पता है कल रात में और क्या क्या हुआ तुम्हें नहीं पता किस कड़बर की बात करे हो उसके दोस्त लोग आकर बहुत गड़बर किये प्रिश्य आया था उनकी बात छोड़ो जिससे तुम्हारी शादी होने वाली है उसने तुम्हें पसंद किया है अब अमिरका जाओगी है, क्या हुआ मैं जाकर शादी के त्यारी करता हूँ अरे वाँ आप तो बहुत अच्छा केलते हैं रात में हम लोगों ने इतनी धमा चोकड़ी बचाई की क्या बता हूँ तुने साइकल बहुत अची जलाई सुनो, सरा इधर ना तुमसे ही बात कर रहा हूँ आजाओ यर उन्हें बुलारी की क्या ज़रूत है आमने सामने बेटकर बात करेंगे तो पता चल जाएगा की क्या है उदर क्यों खड़े हो आजाओ ना कल रात को जी हुआ तो उसे पता चल गया होगा अब क्या होगा बांजे लगता है हाथ पेर बांध कर मारेगा चलो रात को तो यह भाग निकला था ना अब देखे से कैसे गेरता हूँ यह लोग क्या फुस्फुसा रहा है शाहिद तुम्हारी ही बारे में शौक मत दे यार तू कुरसी ला कुरसी क्यों बुलाया ऐसे पत्ते खेलने के लिए बुलाया क्यों क्यों बात वगई देखता हूँ कितने बड़े खेला रिया इसके अलबात कोई आप्शन नी है यह क्या यार तुमने यह पता अरे यह नहीं तो कौन सा पता फेगो तुछी प्रहें कौन एसा नाटक मत करो कि तुम्हें पता ही नहीं है अच्छा तुम बोल रही हो क्या कर रहे हो मेरी बेटी है मेरी बेटी है हाँ इसी की तो जरूरत थी आपका क्या अले ससुर्गी मेरा भी हो जाता था बेटा जुस्ट मिस्ट तुम्हारे पास कौन से काड आई थी रानी आई थी किसमत वाले हो गुरू मुझे तो लेकिन राजा की जुरू थी आपको राजा चाहिए लेकिन मुझे रानी चाहिए और आपसे मुझे में ज्यादा ताकत है तुम्हे इतनी देर होगी कहां रह गये थे भाईया उसके साथ पत्ते क्यों खेल रहे थे? क्यों क्या हुआ वह हमारा दुश्मन है क्या अरे कल को हमारी सावित्री की शादी होगी तो उसे कार्ड नहीं दोगे क्या तुम ऐसी बात नहीं है वह अगर अच्छा इंसान है तो मैं भी अच्छा हूं और अगर वह बुरा है तो मैं बहुत बुरा तुमने शो किया तो उसक माफे मांगने आई हो या जुमके के लिए थैंक्स कहने आई हो लगता है बारिश होने वाली है और कुछ बोलो मैं यहां आ रही हूं यह बाद सत्ती को भी नहीं पता और आगे बोलो हिम्मत जुटा कर मैं तुमसे अखेले मिलने आई हूं इसके आगे मैं तो सब कुछ समझ सबनित आऊए हूं लेकिन तुम नहीं समझ रहे कि मेरी शादि होने वाली है तुम्हारे रहते में अपनी शादी पर ध्यान नहीं दे पा रही हूं तुम प्लीज यह सा चली जाओ मुझे न यहीं तुम पर गुसरे और नहीं तुम पर प्यार आ रहा है नहीं देको बहतर ह तो मुझे सताना चोड़े लो यह लोग भी यहाँ पर आ गए पंड़ जी मेरी छोटी बेटी की शादी है उसी की शादी का कार्ड है यहाँ पर रखकर ज़रा पूजा कर दीजिए क्या हुआ इस सत्ती उसे देखना कल उसे कितना समझाया फिर भी किसे घूर रहा है कंट्रोल करो बेबी कंट्रोल मैंने पूजा कर ली है अब आप यह विवाह पत्र बाढ़ सकते हैं विवाह मंगल मैं हूँ अच्छी बात है मरे मामा वो ऐसे क्यों देख रहा है चलो कर दकर कर लेने वाले मामा कुछ तो करो अब मैं क्या करूं उनके पास काड़ लेने के लावा और कोई दूसरा चारा नहीं है अच्छी बदेखो कार्ड किसी भगवान जैसे इंसान को देने के लिए कहा है इस गाउं के लिए तो आप ही भगवान जैसे आपसे अच्छा भला और कौन मिलेगा देब बीठी शादी में आईएगा जरूर बैया टाइम हो रहा है चलिए चलते हैं यहां से आहां चलो चलो अरे रे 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 क्यों चाचा महरत देखकर नहीं निकले थे अब मैं पूरी तरह रिलाक्स हो गया सावित्री की शादी का पहला कार्ट बाबू को मिलाए आपके होम हवन और पूजा ने अच्छा काम किया शादी में आना धूम मचाएंगे चोचो चाची मेरी माई सीडियोल को बहुत देखती थी मेरी भी भाई बंद करो वाकई ये हमारे लिए बेज़ज़ती की बात है लेकिन आज तो मैं उससे आवश्य ही नाचना चाहूंगा अपनी महामंत्रों की शक्ती से ए अंकल क्या बोल रहे हो सुर्यास्त का वक्त हो चला है अब मुझे कोई भी नहीं रोक सकता है ये क्या बोल रहा है लंकिनी, शंकिनी, डाकिनी ये सब इस वक्त मेरे कंट्रोल में है ये काली रात उसकी काल रात होगी और तुम्हारी स्वाग रात तुम्हारी सारी बलाएं अब मैं उसके हिस्से में डाल दूँगा तुम्हारी शादी होगी और उसकी ए अंकल, तुम क्या बात कर रहे हो? और कहां के लिए चल दिये तो तीन बच कर पीस मिनट पर तुम तयार रहना मैं चलता हूँ अंकल, अब क्या करना है? तुम सब उत्तर पूर्व दक्षचिंद दिशा में फैल जाओ अंकल, ठैली क्यों निकाल रहे हो? अभी तक तुमने कुछ भी नहीं देखा है अब मैं तुम सब को दिखाऊंगा अपना असली रूफ मेक अप करोगे? अंकल पागल हो गया है चलत, मैं कहाँ खड़ा रहूँगा? वहाँ जाओ नो भाई, वहाँ जेगे खाली है तुझा, मैं यहाँ खड़ा रहूँगा यहाँ पहले मैं आया था मेरी जेगे कब सा करता है? चल जो अंकल, लगता है कोई है तुम सब जरो मत, वह हमारे लिए ही यहाँ आया है और टंकिनी और टंकिनी ए अंकल, वह हमारे साथ है या हमारे खिलाप है? वह तो हमें मार रहा है अंदेरा क्यों कर रखा है? चलो लाइट जलाओ भूत बनकर तु ही हमें डरा रहा है ना? क्या का? यार भूत बनकर हमें क्यों डरा रहा है? लंकिनी, संकिनी, डंकिनी, यह अंकल के अंटी आ है क्या? अरे रुको यार, फाइट करने के लिए भी दस मिनेट बाकी है मेरे लिए इतना काफी है अरे पोजिशन चेंज करने के लिए अंकल ने मना किया है यह अच्छी बात है कोई भी अपनी जगस ते हिलना मत, पीछे मुड़कर देखना मत, और मेरे पोलने तक मारना मत बेकार की पूजा बंद कर, भाई पहले इसे मारो अरे रे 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 रे, रे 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 आठों दिशाओं में वज़न अच्छा रखा है, यह सब अंकल ने किया है बागी क्या हाल चाल है भाई थोड़ा ब्रेक दोगे तो हाल चाल ठीक हो जाएगी ब्रेक चाहिए तुम्हें ले दो मैंने उसे अच्छे से मारा ना मैं तुमसे कट्टी हूं भाई शर्मा क्यों रहा बता ना जस्ट ओके इतनी मेहने से मारा हूं तुझे सिर्टा एक चोटा से रिक्वेस्ट है भाई क्या है भाई दो दिन हो गया भाई उस बुड़े ने खाना नहीं दिया थोड़ा आराम से मारना भाई फ्लीज भाई इस महिने में डिसकाउंट नहीं है अंकल है पुझा पाट सब हो गया एकाल का ग्रहन चंद्र का मरन आ रहा है आज के दिन मुझे रह अक्षर वाले नाम की आदमी से बात नहीं करनी है अंकल रह अक्षर वाले नाम की आदमी से मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं मार सकता हूँ, अरे अंकल के चक्कर में हमें बहुत मार पड़ी भाई, अगनी कोण में आग लगाया, इशान कोण में खाली रखा, डक्षीन कोण में तुम्हें रखा, एभी वो हमें कंट्रोल में रख रहा है, चारो तरफ से नव ग्रहों को, आखिर में मैं भी, अरे बाप रे, मैं भी कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, बापू, तो ठीक है, अब मैं उसे देखता हूँ, क्या हुआ सर, गाड़ी बंद पड़ गई क्या, कहां जाना है, परिशान मत हो, मैंने अपने आदमी को भेजा है, वो बस आता ही होगा, गाड़ी रिपेर में बहुत टाइम लग जाएगा सर, चलिए आजाईए, चल पीशे बट, सुनो, मेरा भाई आय तो उसे कह देना, मै स्टेशन गया हूँ, ओ माई गाड़, ना चाहिए था, इस तरह ट्रेन में क्यों आए, I love Indian culture, मैं नेचर को बहुत ही करीब से देखना चाहता हूँ, अच्छी बात है, तो कैसी लगी यह जनी, बहुत ही बुरी अंकल, लाइफ में फिर कभी ऐसे ट्रेवल नहीं करूँगा हाई ब्रो, तुम सावीत्री के ब्रदर हो ना, एक बाल और पूछ के देख लो, फिर देखो क्या होता है, यह हमारा रिष्टेदार है, खेती का काम देखने के लिए आए, ओ, खेती का काम, यह तो बहुत ही जबरदस्त काम है, तुम्हारा काम बहुत ही कमाल का है, एकड़ पीसफुल है, एकड़ स्मूद है, एकड़ स्टाप, बहुत है इसकी फोटो क्यों ने रहा हो, वाई फिर्स पफ़लो पिक इंडिया, इनक्रेडिबल इंडिया, पिकल इंडिया तिपिकल इंडिया उस, बट ब्रो, रव यह यह अटित्टुद और देख रिविं ब्रो, प कीप इंडिया, बाई, चलो, अरे बाफरे, मेरे दुलहे को तुमने घर तक ड्रॉप किया, कैसा है वो यह जाने के लिए फोन किया, शकल देखोगी तो डर जाओगी, च्छा, क्या कह रहे हो, बाकी सब तो बहुत आरिफ कर रहे है, चुप करो, फोन रोको, पागले समझ मे नहीं आ रहे है, मेरे को तो चलाग लगती है, अब इतनी भी चलाग नहीं मामा, पता नहीं समझ क्यों नहीं रहे है, कैसे भी करके अगर सावित्री के शादी तुझ से हो गई ना, तो सच में मसा आ गाए है, बोली बाफी, दूले की फैमिली आ चुकी है, डैडी आप मोल दो, बता दे तम अब आपी, बेटी कृष्णा नहीं दिखाई दे रहा, वो अपने परिवार को लेकर पहले मंदिर गए है, फेर यहां आ ये, अच्छी बात, नमस्कार, नमस्कार जी, नमस्कार, ये मेरी पत्मी है, नमस्ते, और ये मेरी चोटी बेटी, ये मेरी बड कोच्फवारी ररो, सावित्री, नमस्ते, ये बपन, हलो, बेबीव, ये रून फ्रस्रूकर बार hoping ।बेबीव पहनान नहीं बेवी थर डचननति नहीं ये नहीं तरह pertoले, ये मिनफ्री, एमक फिश्करी, ये मिन फिश्करी, दूपिद बेवार बेवी… ये जाल्दी हएल गबरा क्यों रही हो तुम्हारे आगे पीछे बैट लग साप की तरह नाच रहा है एक तरफ रिशी एक तरफ यह लोग तुम्हारा कुछ भी नहीं हो सकता हमारे बार में पता चल गया तो या होगा पिछली बार शीरडी गये इस बार काशी जाएंगे और लोगों को पता चल जाएगा क्या क्यों नहीं पता चलेगा वह रिशी अभी फोन करके सब बता देगा तुम्हारी शादी तोड़ने के लिए वह किसी भी हद तक जा सकता है छे रिशी ऐसा नहीं करेगा मैं उसके बारे में अच्छे से जानती हूं क्या हो रहा है बेबी तुम उसके बारे में कुछ जादा ही सोच रही हो यह पैगलपन छोड़ो उसे फोन करके बताओ कि वह इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बता है मेरा बहुत काम बाकी है मैं जा रहा हूँ सावित्री तुम्हारे भाई से शादी क्यों कर रही है जबकि रिशी यहां मौझूद है दोनों ने जबान पर ताला क्यों लगा रखा है यह आखिर हो क्या रहा है बेबी मैंने बोला था ना बेबी सम्टिंग इस फिशी हाँ जोड़ने से अगर प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाती तो मंदिर में घर बना लेते सब यहां हाँ जोड़ने से अच्छा उधर रिशी का पैर तोड़ दो क्योंकि उसके कदम दिन पर ते दिन आगे बढ़ रहे हैं जब मैंने तुम्हारी बहन को छेड़ा था तो तुमने अभी समझ में ब्रो वाई लाइक इंडियन कल्चर मेरी बहन अमेरिका में पढ़ती है इंडियन से शादी करती है बट आई लाइक यू नो हट फिलिंग बट सावित्री वो तो यहीं की लड़की है रिती रिवाज फॉलो करती है वो तो बहुत सिंसेटी में जी आप तो ब किसका फोन ता ब्रो गल्फ्रेंट है क्या आप बिन अब्सरविं इन्हों ने तो प्यार किया है लेकिन उसे कहते क्या है नहीं पता बट बाइगार्स ग्रेश मेरी तो अरेंज मैरी है बट प्लीज ब्रो तुमारी लव स्टोरी बताओ ना लो स्टोरी कम ओन टेल इस यार उसकी आँखों में प्यार बातों में घुस्सा दोनों ही दिखता है मुझे उसने तो इंकार कर दिया लेकिन मैं उससे बहुत प्यार करता हूं बस यह लो स्टोरी है बस मेरी शादी को तुमने बचाया तो क्या अपनी शादी को नहीं बचाओ कितनी बार कॉल किया तुमें उठाया क्यों नहीं तुम क्या कर रहे हो कहां हो यह मुझे नहीं जानना पर दस मिनिट में मुझे घर के पीछे मिलो बाई तरची बाता यहां पर मच्छल नहीं है दमाजी, आप यहां कैसे? चोटे सेसुर्जी, स्मॉल पार्टी, फायर बिट्विन फील्स, कम जॉइन अस नहीं नहीं, शुक्रिया, एक शोड़ा सा काम है काम है, that is why I hate Indian mentality हलो, सावित्री कहा है यहीं कहीं होगी जी तेरी आखों के सामने है के नहीं है नहीं है यह अभी तक आया क्यों नहीं सावित्री शुकर है आए, मुझे ना तुमसे कुछ होचन बात करनी है मैं मधु को पहले ही कह चुका हूँ वो दूलोग को कुछ नहीं बताएगा यह बात मुझे पहले से पता थी इसलिए नहीं बुलाया है मुझे बहुत डर लग रहा है सावित्री, मैं तुम्हारे सामने पी कर रहा हूँ लेकिन क्या तुम्हें मुझे से डर लग रहा है पर अंदर जो बैठा हो ना तुमसे शादी करने के लिए उससे तुम्हें डर लग रहा है यह ठीक नहीं है सावित्री क्योंकि तुम जान पहचान वाले से शादी करनी चाहिए अंजान के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए तुम इस तरह से बात करोगे न तो मैं यहाँ से चली जाओंगी बात करो सावित्री मुझ से नहीं अपने दिल से बात करो और देखो क्या जवाँ मिलता है अगर तब भी इंकारा तो हमेशा के लिए लोट जाओंगा फिर कभी नहीं आओंगा तुम हमेशा ये बाते क्यों करते हो क्योंकि ये मेरी जिंदगी का सवाल है मुझे इनमें कोई दिल्चस्पी नहीं है तुम्हें ये कैसा मजाग लगता है माना कि मैं पीकर आया हूँ लेकिन तुम्हारे निशे के आगे कुछ नहीं है हमारे बीच जो फास्ला है वो सर्फ दो कदम का है और अगर ये दो कदम तुम मेरी तरफ पढ़ा लो तो हम अलग नहीं होंगे मेरी प्यार को समझने की कोशिश करो तब मैं तुभारे बेना नहीं रह सकता सच कह रहा हूँ नहीं चीपाओंगे साइत्री रिशेट चाचा अंदर जाओ तुम अंदर जाओ मैंने तुझे चेताव नहीं थी थी ना क्यों मेरे खार के तरा खाताना तुझे वह आया तुझे वह आया तुझे यहाँ तुझे वह इतनी हमत के मेरा हाथ पकड़ता है सब को पता चल जाएगा तुम्हें अपने भाई को जवाब देना पर जाएगा किस जवाब की बात कर रहा है किस बारे में कह रहा है और कितने सालों तक ऐसे चुपाएंगे यह ज़र अपने भाई से पूछो किस बारे में पूछो उसे सर दोरा बाबुजी इज़त, मान, प्रतिष्ठा इन सबसे बड़ा होता है प्यार लेकिन आपका छोटा भाई इन पहली तीन वेल्यूज को बचाने के लिए प्यार को मार रहा है तुझे पता है तु क्या कह रहा है? मैं अपनी फैमिली के बारे में कितना सोचता हूँ तू क्या जानता है? आप नहीं सर आपके पूरी फैमिली आपके इज़त बचाने के लिए बहुत सोचती है और इसमें सबसे आगे है आपका भाई हाँ मानता हूँ तो वो मेरा भाई है? मेरी इज़त बचाने के लिए सुचता है तो उसमें बुरा क्या है? यह आपके बड़ी बेटी है जर शादी से पहले यह बहुत खुश थी लेकिन शादी के बाद यह खामोश है इसका क्या मतलब? तुझे पता नहीं है शाय मेरी बेटी और दामाद दोनों एक साथ बहुत खुश है जाकर पहले अपनी बेटी से पूछ लो दामाद जी जरा बेटियां को बुलाना गायतरी गायतरी? गायतरी? उसका नम गायतरी सर आपके दामाद को बता दीजिए और एक बात बता दो आपकी छोटी बेटी से शादी करने के लिए इस गाओं के बाहर कोई 20 साल से इंतिजार कर रहा है और उसके आदमी यहाँ पर भी है जिनमें से एक को मैं यहाँ पर मारने वाला हूँ यह रहा वो 20 साल पहले इसी आदमी ने आपकी बेहन पर बुरी नज़र डाली थी सर और इसी आदमी ने आपकी बेटी पर बुरी नज़र डाली है मैं आपके आखों के सामने इसे मारूँगा रम्हा ही क्यों ना आ जाए वधू को किसी भी हालत में छोड़ना मत दे कराओ तो आखिर छेप किससे रही है तो कितने भी कोशिश कर ले पर सच्चाई से छेप नहीं सकती रिशी रिशी ही सच्चाई है वो घर के बाहर ही है अंदर आना तो उसके लिए बहुत आसान है मगर उसे यकीन है कि तू उसके लिए बाहर जाएगी आई उस दिन मैं किसे से प्यार नहीं करती थी इसलिए कहा जाना था पता नहीं था इसलिए हात लग गए तो ने मेरे बारे में बताया वो तेरी गलती नहीं थी गल्ती मेरी थी के मुझे मंजिल का पता नहीं था लेकिन तुम्हारे साथ ऐसा नहीं है सावित्री तुम्हें कहा जाना है तुम अच्छे तरह से जानती हो लेकिन कैसे जाना है वो नहीं जानती हो जित पर अड़े रहना सिर्फ अपने बारे में ही सोचना सहीं नहीं है सावित्री प्यार को खोने के लिए एक मिनट काफी है पर उसे पाने के लिए पूरी जिन्दगी खत्म हो जाती है अब तुझे क्या चाहिए तुखुद ही सोच ले यह सब मैं तुझे इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो मेरे साथ हुआ है वो वो तेरे साथ ना हो बापू दिखने में राक्षस जैसा जरूर है लेकिन है यह बहुत सेंसिटिव इसे मत मारो प्लीज अगली बार कुंडली देखकर अगर किसी पर बुरी नजर डाली तो नजरे नहीं बचेंगी सुन चाचा समझा दे इसे बापू बीस साल तक रुके हो और बीस साल रुक जाओ आदत पड़ जाएगी चलो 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 बापू चलो आपका प्यार शादी के इस खर्चे में दिखाई देता है और मेरा प्यार उन लोगों को मारते वक्त गया होगा इतनी दूर आने के बाद हम चुप नहीं बैठेंगे मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ सर जब तक उसके शादी नहीं होती मैं यहीं रुकूंगा चाहे वो उससे शादी करे या पिर मुझ से वो हमेशा कन्फ्यूस रहती है सर उसे फैसला लेने में थोड़ा वक्त लगेगा आप जाकर अपना काम कीजे मैं तब तक यहीं पर बैठता हूँ अगर यह शादी तुझे मनजूर नहीं थी तो एक बार उससे कह देती डैडी उस दिन मंडप में जोर सी चिला कर मैं सब को बताना चाहती थी कि मैं यह शादी नहीं करना चाहती हूँ लेकिन मैं बोल नहीं पाई क्योंकि उस वक्त मैंने मा को देखा चाची को देखा चाचा को देखा यह सब तो घर से भागी हुई लड़की वापस आ गई तो सब लोग बहुत खुश थे तब मैंने आपको देखा मेरी बड़ी बेटी की शादी हो रही है इसलिए आप सर उठा कर गर्व से खड़े थे तो मैंने अपना सर जुकाया मेरी बारे में आप लोग इतना ज्यादा मत सोची है मुझे एड़्जेस करना आता है इसलिए आज नहीं तो कल मैं अपने पती से मिल जाओगी लेकिन आप छोटी के बारे में सोची है मुझे से बहुत बड़ी भूल हो गए भईया एए कृष्णा दुख और सुख के बीच ज्यादा फासला नहीं होता मुझे सुख देने की तुने कोशिश की और तुने मेरे बीटी को दुखी कर दिया है इस घरवालों को क्या चाहिए वह उससे ज्यादा तुझे पता है तू उन्हें दे सावित्री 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 दर्वासा बंद करके बैठी है मूरत का टाइम हो रहा है चल तुझे सुनाए नहीं देता क्या चल क्या हुआ बेटी टाइम हो रहा है मूरत निकल जाएगा आप सब लोगों के बुलाने के बावजुद मेरे कदम क्यों नहीं उठ रहे सावित्री को तो शादी करना बहुत पसंद है ना तो फिर उस फोटो में जो खुशी है वो अज मेरे चेहरे पर क्यों नहीं शादी से पहले हर लड़की इसी तरह डरती है मैं डरनी रही हूं बाबा, गुस्से में हूं, वो कौन है बाबा, जो आपो से ऐसे बात करके बाहर मेरे इंतजार में बेचा हुआ है कहता है कि वो मुझसे बहुत प्यार करता है मैं इस शादी से इंकार कर दूँगी और उसे पूरा यकीन है कि मैं भी उससे प्यार करती हूँ आप लोग मुझसे प्यार करते हो ना मेरे बारे में आप सब सोचते हो ना फिर सिर्फ उसी ने कैसे जाना कि मेरे दिल में क्या चल रहा है। शायद हर लड़की ऐसी ही होती है। जो हालात से लड़े वो खुश रहती है और जो ना लड़ पाए वो दुखी रहती है। उसने मुझे समझ लिया है बापा। दीदी की शादी के वाग मैंने बहुत कलत किया। अब वो कलती नहीं दोराना चाहती। हर घर में एक लड़की रहती है हम उसे नहीं समझ बाते। इस बात का एसास मुझे आज हुआ। कैसा ना समझ बाप हूँ मैं। गायत्री शादी के दिन मुझे कुछ कहना चाहती थे लेकिन कह नहीं भाई। ये बेटी की नहीं बाप की हार थी। उस लड़के ने डाट सहलिया, मार सहलिया। इससे उसके प्यार का अंदाजा लगा है जा सकता है। तेरे दीदी के समय मुझे से गलती हुई है। लेकिन वो अंजानी में हुई। आज मैं वो गलती नहीं दुराने वाला। अरे वो तुझे मिला कहा था ये तु बता। हम सब का परिचे उसने हम सब से करवा दिया। आयारे भूमरा हो, आयारे भूमरा हो, जिसके लिए तुम आई हो। आयारे, आयारे, मादानी माने हो, जिसके लिए अंध से तुम आई हो। अगर ऐसे ही सोते रहोगे तो शादी हो जाएगी। उछेज़ बाद बाद मेरी हो। अनधर तुमने तूफान मचा रखा है और यहां आराम से सो रहे हो। बार जाएगे सो जाओ। एँ उचो, हटो यासे चलो यार। अज के बाद ये जगे मेरी है। आज के बाद ये जगे मेरी है। What's going on here? यही बाकी था What is this secret gossip meeting going on? For the past one hour, I'm waiting at the mandap I'm getting bored You know how many mosquitoes have bitten me? Oh! दुलन भाग गई यहा Why do you always need NRI relations? You can go local local Typical Indian matrimonial One more NRI gone into the drain What to say oldie? You spend so much for this kurta But all waste Typical old murmuring Get out! आकाऑ़ दुलितो We will see you last night You can do it again I can do it again You can change this up Again, we will see you next week Your दोन दूनाता What a power달 I can do it again Yeah, I can do it again But all the rest of the day